Gym जाते जाते तुम्हें काफ़ी टाइम हो चुका है, बट अगर तुम्हें अभी भी लग रहा है कि तुम Gym में कुछ प्रोग्रेस नहीं कर पा रहे हो, जो तुम्हारा मैक्सिमम पोटेंशियल है तुम उधर तक रीच नहीं कर पा रहे हो, या जो तुम्हारा ड्रीम गोल ड्रीम फिजिक है तुम वहाँ भी नहीं पहुँच पा रहे हो, तो मेरे दोस्त हो सकता है तुम कुछ गलतियाँ कर रहे हो जिस कारण तुम अपनी प्रोग्रेस में लैग कर रहे हो। तो चलो video स्टार्ट करते हैं। video स्टार्ट करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, मैं कोई प्रोफेशनल नहीं हूँ, ना मैं सर्टिफाइड हूँ, बट जो भी चीज़ें मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ ये सब मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है और मैं लर्नर हूँ। मैं आज भी लर्न करता हूँ और कल भी लर्न करूँगा। मैं आज भी सीख रहा था, कल भी सीखूँगा। तो चलो एनीवेज video स्टार्ट करते हैं। ये video रहने वाली है हमारी छः पॉइंट्स पे, जो लास्ट के तीन मेजर पॉइंट्स है, अगर तुम लोगों ने वो मिस किए तो Gym में तुम कभी भी प्रोग्रेस नहीं कर पाओगे। तो मेक श्योर वो लास्ट की जो तीन पॉइंट है उन्हें ज़रूर देखें, हो सकता है आप लोग भी वो mistake कर रहे हो। तो चलो करते हैं स्टार्ट। वर्कआउट स्टार्ट करने से पहले हमें मेन इंपॉर्टेंट चीज़, हमारा प्री वर्कआउट मील, हमारा point number one pre workout meal. तो हाँ गाइस, प्री वर्कआउट मील बहुत ज़रूरी है, वो आपकी बॉडी का फ्यूल है जिससे आप Gym में अच्छा परफॉर्म कर सकते हो। अच्छा perform is equal to good results. तुम लोग अगर Gym में अच्छा परफॉर्म कर रहे हो तो ऑब्वियसली रिजल्ट तुम्हारे अच्छे होंगे। तो प्री वर्कआउट मील पे तुम लोगों को हाईली डाइजेस्टिव फूड्स लेने हैं, जो है जैसे कि बनाना, राइस, पोटैटो, कर्ड, अपना अपना सबका अलग अलग प्री वर्कआउट मील हो सकता है। तो हाँ, और लेकिन मेरी ये बात है जो बनाना लवर्स को अफेक्ट कर सकती है, मैं देखता हूँ बंदे Gym आके केले खा रहे हैं, ये बहुत गलत चीज़ है। हर एक प्री वर्कआउट मील के बीच में आपके वर्कआउट से प्री वर्कआउट के मील जो होगा आपका, उसमें 30 मिनट का गैप होना ही चाहिए, 20 टू 30 मिनट्स का गैप होना चाहिए, क्योंकि उस प्री वर्कआउट मील को डाइजेस्ट होने के लिए भी टाइम चाहिए। तो बंदे यहाँ पर Gym में आके अकेले खा रहे हैं और वर्कआउट परफॉर्म कर रहे हैं, उस चीज़ का कुछ फ़ायदा नहीं है। जो एनर्जी आपको प्री वर्कआउट मील से मिलनी चाहिए वो आप यूज़ नहीं कर रहे हो, बिकॉज वो अभी डाइजेस्ट ही नहीं हुआ है। आप Gym में एक्सरसाइज कर रहे हो, वो डाइजेस्ट तब डाइजेस्ट होगा जब आपका आधा वर्कआउट ख़त्म हो चुका होगा। उस चीज़ का कोई भी फ़ायदा नहीं है। प्लानिंग, यस, प्लानिंग बहुत ज़रूरी है। जो Gym की गेम है ये एक मेंटल गेम है। बंदे को पता होता है कि बंदे को Gym आके पेन से सफ़र होना है, ठीक है, दो घंटा एक घंटा उसे दर्द सहना है, बहुत भारी वेट उठाना है, हार्ड वर्क करना है। तो उसके लिए प्लानिंग देखो, पता है क्या होता है, बंदे Gym आते हैं उन्हें पता ही नहीं कि हमें आज वर्कआउट पे करना क्या है, चेस्ट करना है, बैक करना है, शोल्डर करना है, लेग्स करना है, उन्हें कोई आइडिया नहीं। Gym आते तब जाके डिसाइड करते हैं वो। आप अगर घर से सोच के आएंगे ना कि आज मुझे चेस्ट करना है, तो ऑटोमेटिकली आपके ब्रेन को सिग्नल जाता है, हाँ आज मुझे चेस्ट करना है, तो वो बॉडी उस हिसाब से रिस्पॉन्ड करती है। कभी कभी ऐसा होता है, देखो एक बार की बात है, मैं मेरा लेग डे करने का बिल्कुल भी मन नहीं था, बट मैंने उस दिन ज़बरदस्ती लेग डे किया, तो उस टाइम मैंने अपने मन को जीत लिया। बट मेरी परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं थी, बिकॉज मैं घर से सोच के नहीं आया था मुझे लेग डे करना है। मैं क्योंकि उस दिन आदि के साथ वर्कआउट कर रहा था, तो एकदम से उसका प्लान बना हमें लेग डे करना है। तो इसीलिए मेंटल प्लानिंग बहुत ज़रूरी है गाइस।
Hard work not smart work. तुम लोग हार्ड वर्क कर रहे हो, स्मार्ट वर्क नहीं कर रहे हो। देखो, तुम्हारा चैप्टर वन किसी के चैप्टर टेन से कंपेयर मत करो। कोई बंदा तुमसे ज़्यादा हैवी लिफ्ट कर रहा है तो वो उसका चैप्टर टेन है, समझ रहे हो? वो उसको काफ़ी टाइम हो चुका है Gym में वर्कआउट करते करते, या फिर उसकी बॉडी कैपेसिटी, उसकी हाइट, सब कुछ मैटर करता है गाइस। तुम लोगों को पता होना चाहिए कि तुम्हारी बॉडी कैपेसिटी क्या है। किसी और को देख कितना हैवी मत उठाओ कि तुम लोग सिर्फ दम लगा रहे हो, तुम मसल हिट नहीं कर रहे हो। अगर तुम लोग हैवी लिफ्ट करते हो तो तुम्हारा सिर्फ दम लग रहा है, तुम्हारा मसल ना के बराबर हिट हो रहा है। तो समझ आओ, तो तुम लोग ऐसा वेट चुनो जिसमें तुम अच्छी रैप रेंज अचीव कर पाओ, दैट्स इट, जिससे तुम्हारा मसल हिट भी होगा और तुम्हें रिजल्ट्स भी अच्छे मिलेंगे। वर्कआउट की बात कर ली, वर्कआउट से पहले और वर्कआउट के बीच तक हम पहुंच चुके हैं। तो अब जो तीन मेजर पॉइंट्स मैं बताने वाला हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, तो इन्हें ज़रूर से सुनें और अपने लाइफ में ऐड ऑन करें। तो पॉइंट नंबर फोर है हमारा नॉट ट्रेनिंग टिल फेलियर। जैसा मैंने आपको पिछले पॉइंट में बताया, hard work not smart work, ठीक है, रैप रेंज और वेट लोड कैपेसिटी। तो ठीक है, आप लोगों को ट्रेनिंग करनी है टिल फेलियर। ये ना हो कि तुम लोग ज़्यादा वेट उठा रहे हो और ज़्यादा वेट में तीन चार रेप्स में फेलियर हिट कर रहे हो, ये बहुत गलत है। आप लोगों को ऐसा वेट लेना है जिसमें तुम लोग फेलियर हिट कर सको। अगर तुम्हारी कैपेसिटी, रैप रेंज, देखो रैप रेंज बहुत ज़रूरी है। लोग बोलते हैं तुम्हें दस से पंद्रह रेपिटेशन करने, दस से बारह करने, लोगों ने अपने माइंड में बिठा लिया हमें बारह करने तो बारह ही करने, बारह से वो पंद्रह करते ही नहीं है, बारह पे ही छोड़ देते हैं। बेशक उनकी कैपेसिटी पंद्रह तक की होगी, फिर भी वो बारह पे ही अपना सेट छोड़ देंगे। तो ये बहुत गलत है। फेलियर हिट करना बहुत ज़रूरी है। आपकी बॉडी को आदत लग गई है। जैसे मैं अपना एग्जांपल देता हूँ, देखो अगर मैं हूँ, अगर मैं बहुत टाइम से दस रैप रेंज फॉलो कर रहा हूँ और दस रैप रेंज की मेरी बॉडी को ऑलरेडी आदत लग चुकी है, बट मेरी बॉडी को चाहिए थोड़ा एक्स्ट्रा, तो मैं उससे दस रैप रेंज को बारह करूँगा, फिर पंद्रह करूँगा। बहुत से लोग ऐसे भी है वो बोलते हैं नहीं भाई पंद्रह से ज़्यादा रैप रेंज अच्छा नहीं है। तो वो डिपेंड करता है आपको कितना टाइम हो चुका है Gym में वर्कआउट करते करते। तो समझ आओ, वर्कआउट रैप रेंज बीस भी हो सकती है अगर तुम्हें ज़्यादा टाइम हो चुका है वर्कआउट करते करते। तो बस यही है, ट्रेनिंग टिल फेलियर। अगर तुम्हें लगता है कि तुम एक एक्स्ट्रा रैप मार सकते हो, गो फॉर इट, रोको मत खुद को, क्योंकि आप रैप मारोगे मर नहीं जाओगे। करो रैप एक्स्ट्रा बढ़ाओ अपने, फेलियर हिट करो। तुम लोगों ने फेलियर हिट कर दिया, ठीक है, बहुत अच्छा, तुमने बॉडी को बहुत अच्छा हिट मारा है, बॉडी को पता लगा कि आज हमने कुछ किया है। तो उसके बाद मेन चीज़ rest. You are not taking enough rest between sets, ये बहुत गलत है। अगर तुम लोग रेस्ट नहीं ले रहे हो ना सेट्स के बीच में, तो वो वर्कआउट नहीं हुआ, वो वेट ट्रेनिंग नहीं, वो कार्डियो हो गया एक तरह से, क्योंकि तुम लोगों को रेस्ट रिक्वायर्ड है ब्रो। तुम लोग रिक्वायर्ड रेस्ट जो तुम्हें चाहिए, ज़रूरी नहीं कि वो एक मिनट का ही हो या दो मिनट का हो, तुम्हें इतना रेस्ट करना है कि तुम्हारी बॉडी नेक्स्ट सेट के लिए रेडी है। अगर मैं दस दस के जी का रैप रेंज पंद्रह हिट कर रहा हूँ और उसके बाद मैं सीधा without any rest thirty second rest लेके फिर से मैं रेप रेंज कर रहा हूँ तो मेरे रेप्स निकलते हैं सिर्फ दस। क्या फ़ायदा इस चीज़ का? तो तुम्हें इतना रेस्ट लेना है कि तुम फिर से अगेन उतना रैप अचीव कर पाओ जितना तुमने लास्ट सेट में किया था। मुझे पता है मसल फटीग हो जाता है, बट कोशिश तो कर सकते हो ना तुम, क्योंकि उस सेट से तुम पहले सेट से रिकवर नहीं हुए और तुम सीधा दूसरे सेट करने चले हो, बहुत गलत है ये। ओके गाइज, हम लोग पहुंच चुके हैं पॉइंट नंबर सिक्स, और ये गलती मैं भी अपने स्टार्टिंग डेज में करता था। हाँ, मैं बात कर रहा हूँ लेग डेज की, स्किपिंग लेग डेज। पता है मुझे लेग डे करने में बहुत डर लगता है, मुझे भी बहुत ज़्यादा डर लगता था स्टार्टिंग में, बट लेग डे स्किप करना बहुत गलत बात है। ये मैंने बाय द टाइम मैंने भी रियलाइज़ किया है, क्योंकि जो आपके लेग है वो सबसे बड़ी मसल है। जब आप लेग डे करते हो ना तो आपके बॉडी में बहुत सारे ग्रोथ हार्मोन्स रिलीज होते हैं जो इफेक्ट करते हैं आपके मसल बिल्डिंग जर्नी को। तो अगर आप चाहते हो कि आपकी ना सिर्फ लेग और आपकी अपर बॉडी भी ट्रेन होना, तो लेग डे ज़रूर करें। बोलते हैं अगर आप लेग कर रहे हो तो आप सिर्फ लेग नहीं कर रहे हो, आप अपनी फुल बॉडी कर रहे हो, बिकॉज जो लेग डे से, जो लेग डे करके आपके ग्रोथ हार्मोन्स रिलीज हो रहे हैं, उससे आपकी बॉडी बहुत अच्छे रिजल्ट तुम्हें देगी, ठीक है। और देखो लेग डे करने के फ़ायदे, आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ता है और आप ग्रोथ हार्मोन्स रिलीज़ करते हो और आपका कोर्टिसोल लेवल डिक्रीज होता है, तो ये बहुत सही चीज़ है। तो चलो गाइज, ये थी आज की वीडियो। आई होप तुम्हें मज़ा आया होगा वीडियो देखने में। और ये जो भी मैंने वीडियो बनाई थी ये अनस्क्रिप्टेड थी, मतलब मतलब पॉइंट तो मेरे माइंड में थे, बट जो भी मैं बात करूँ ये सब बिना स्क्रिप्ट के है, क्योंकि ये वीडियो एकदम वन टेक वीडियो है। क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं तुम लोगों से बात कर रहा हूँ एकदम अपने भाइयों की तरह बात कर रहा हूँ, तो फिर समझो भाई एक दोस्त कुछ भी समझ सकते हो तुम मुझे। तो मिलते हैं सबसे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye. और मुझे कमेंट में करो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी। अगर तुम चाहते हो कि मैं कुछ अलग टॉपिक पे वीडियो बनाऊं तो कमेंट ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, show some support.